दोस्तों, बिजनेस वर्ल्ड के तीन महान दिग्गज वॉरेन बुफे, स्टीव जॉब्स और बिल गेट्स एक साथ जब बैठे हुए थे तो उनसे पूछा गया कि उनके success के पीछे सबसे मेजर रीजन क्या है, और उन तीनों का एक ही जवाब था, that focus. इसका मतलब यह है कि उन्होंने जो काम किया वो FOCUS के साथ किया और इसलिए वो सक्सेसफुल हुए। जब गुरु द्रोण ने अर्जुन से ये पूछा कि उनको क्या दिख रहा है तो उनको चिड़िया की सिर्फ एक आंख दिख रही थी। That means अगर लाइफ में आपको सक्सेसफुल होना है तो आपको FOCUS रहना बहुत जरूरी है। लेकिन जब मैं ये कहता हूं कि आपका जो FOCUS है वो बहुत बड़ा टॉक्सिक है, वो बहुत इंजूरियस है, वो आपके success के लिए सबसे बड़ा रुकावट है, तो आप क्या बोलेंगे? तो टाइम है डी FOCUS होने का। दोस्तों, मैं चार ऐसी चीजों पर बात करने वाला हूं जिस पे हम बहुत ज्यादा FOCUS है और अगर हमें अपने लाइफ में अगर success पाना है तो उससे डी FOCUS होना जरूरी है। तो चलिए इस वीडियो को अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है perfectionism. दोस्तों, आज के सोसाइटी में हम social media से इन्फ्लुएंस होकर कहीं ना कहीं अपने आप को मिस्टर परफेक्ट बनाने में लगे हुए हैं। हम सोचते हैं कि अगर हम जॉब भी करें तो एक ऐसी बेस्ट जॉब करें कि जो, जो दुनिया देखे तो उनको वाव की फीलिंग हो। बिजनेस करे तो ऐसा एक कोई बड़ा बिजनेस करे जिसे हम social media से कहीं देखते हैं वैसा वाला एक बिजनेस करें, जैसे हम शार्क टैंक वगैरह में हम जो बिजनेसेस देखते हैं वैसा करें, और जब हमारे दोस्त हमारे बिजनेसेस को देखे तो बोले कि भाई तुम ही हो जो बेस्ट कर सकते हो। तो दोस्तों, ये जो perfectionism का एटीट्यूड है तो वो बेसिकली प्रॉब्लम ये करता है कि वो हमको एग्जीक्यूट करने के लिए ही नहीं करता। कहने का मतलब ये है कि जब हम कोई चीजें को शुरू करने का सोचते हैं और जब हमें उसमें ऐसा लगता है कि यार इसमें तो बहुत सारी खामियां आने वाली हैं, तो हम एक्चुअली में वो प्रोसेस को स्टार्ट ही नहीं करते, क्योंकि हमारा माइंड फोकस्ड है perfection में। तो अगर perfection नहीं मिलता है तो हम स्टार्ट नहीं करते। लेकिन दोस्तों, सच बात तो यह है कि जब आप स्टार्ट करते हो, बहुत सारे इम्परफेक्शन के प्रोसेस से होते हुए गुजरते हो, तब कहीं जाकर आपकी perfection है वो डेवलप होती है। तो इसलिए जरूरी है कि आप perfection से अपने FOCUS को हटाइए और एग्जीक्यूशन में अपने FOCUS करिए। सेकंड है दोस्तों कंपैरिजन। मेरा दोस्त वैकेशन में गया तो मैं भी जाऊंगा, मेरे दोस्त लोग ऐसे इंस्टाग्राम में फोटोज डाल रहे हैं तो मैं भी डालता हूं, उसके इतने फॉलोवर्स हो गए तो मेरे इतने फॉलोवर्स क्यों नहीं है, उसके इतने मार्क्स है मेरे इतने मार्क्स क्यों नहीं है। हम सब एक कंपैरिजन के चक्कर में पड़े हुए हैं। दोस्तों, अगर हमारी FOCUS कंपैरिजन में रहेगी तो हम सदा दुखी रहेंगे। हमारी जो FOCUS है वो दूसरों से कंपैरिजन नहीं, आपकी जो FOCUS है वो खुद के कंपैरिजन में रहना चाहिए। इसलिए दूसरों के कंपैरिजन से अपने आप के FOCUS को हटाइए और खुद को कंपेयर करिए कि आप पिछले महीने या पिछले साल से आज अपने आप में कैसे बेहतर हैं। अगर आपने अपने आप को कंपेयर करना शुरू किया, अपने आप से ही आपकी कंपटीशन शुरू हो जाएगी फ्रेंड्स, तो वो समय आएगा कि आप अपने आप को बेहतर बनाते जाओगे और धीरे-धीरे आपकी लाइफ में बहुत इंप्रूवमेंट हो जाएगी। So defocus yourself from comparing to others and focus yourself by comparing yourself from what you were in the past and what you are in the now. Third है दोस्तों फियर। आपको मालूम है रिस्क लेने में सबसे ज्यादा आगे कौन रहते हैं? एक एजुकेटेड इंसान रहेगा या अनएजुकेटेड इंसान रहेगा। मैक्सिमम जो बड़े बड़े बिजनेस जिन्होंने शुरू किया है वो बेसिकली कॉलेज ड्रॉप आउट या स्कूल ड्रॉप आउट्स रहे हैं। इसके पीछे रीजन ये है कि वो उन्होंने ज्यादा कैलकुलेट नहीं किया, उनको किसी चीज का डर नहीं लगा। जबकि हम बहुत ज्यादा जब एजुकेट हो जाते हैं, बहुत ज्यादा पढ़ लिख लेते हैं, तो हम उसके सारे प्रॉस एंड कॉन्स को कैलकुलेट करना शुरू करते हैं और जो हमारी जो FOCUS है वो उसके नेगेटिविटी, उसके की जो पॉसिबिलिटी है कि हम कहां कहां फेल हो सकते हैं, उस पर हमारी FOCUS बढ़ जाती है। रादर हमारी FOCUS वहां नहीं रहती कि उसमें क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। इसलिए दोस्तों जरूरी है कि आपकी जो FOCUS है वो फियर पर ना हो, जबकि आपकी FOCUS है वो होनी चाहिए पॉसिबिलिटी पे। जब आप पॉसिबिलिटी पे FOCUS करोगे तो डेफिनेटली आपको बहुत सारे और रास्ते दिखेंगे, और अगर आप फियर पे FOCUS करोगे तो हर एक चीज में फियर है, आप आगे नहीं बढ़ सकते। So defocus yourself from the fear and start focusing on the possibility of whatever the situation that you have and just see that how your life is going to change. And last, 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 जो सबसे ज्यादा आज के डेट में हम फोकस्ड हैं और अभी भी शायद आप वहीं पर फोकस्ड हो, वो है हमारे गैजेट्स, टेक्नोलॉजी। इतनी ज्यादा फंसे हुए हैं दोस्तों, शादी में हो, चार दोस्तों के साथ बैठे हैं तो भी हम मोबाइल देख रहे हैं, गाड़ी चलाते टाइम तो एक प्रकार से गाड़ी चलाना पार्ट टाइम हो गया है, फोन में बात करना आजकल मेन वर्क हो गया है। तो दोस्तों ये जो हमारी जो FOCUS है towards the gadgets, specially towards the mobile phone, और मोबाइल फोन में भी specially towards the social media, ये हमारे लाइफ को बहुत ज्यादा हैम्पर कर रही है। बहुत जरूरी है कि हम इस मोबाइल के चक्कर से बाहर निकलें। लोग जिम में, मीटिंग्स में, ऑफिसेस में, हर जगह we are trapped, we are badly trapped in this mobile phone, and हमारी जो FOCUS है वो पूरी तरीके से मोबाइल फोन्स पर आ गई है और हमारी जो लाइफ है वो कंप्लीटली डीफोकस्ड हो गई है, हमारी जो गोल्स है वो कंप्लीटली डीफोकस्ड हो गई है। इसलिए बहुत जरूरी है कि let us defocus from this mobile. Mobile की जो दुनिया है, स्पेशली social media की दुनिया है, वो एक बहुत आर्टिफिशियल दुनिया है। रियलिटी जो है इट्स वेरी डिफरेंट, और प्रॉब्लम यह है कि हम उस आर्टिफिशियल वर्ल्ड को हम बहुत रियल वर्ल्ड मानने लगते हैं और अपने आप को इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से ग्रसित कर देते हैं। दोस्तों defocus yourself from the mobile. आज के वीडियो में इतना ही। मुझे पूरा यकीन है ये वीडियो आपको पसंद ही आया होगा, और तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।